Hello everyone, welcome back to Commerce Cabin. अगर आप accounts class 12th के स्टूडेंट हैं तो accounting ratio चैप्टर में एक मेजर प्रॉब्लम आपको फेस करनी होती होगी, वो ये कि आपको ऐसे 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 और ऐसे भी चार नहीं कई फॉर्मूलाज याद करने पड़ते होंगे। मैं उन फॉर्मूलाज की बात नहीं कर रहा कि क्विक रेशो, करंट रेशो का फॉर्मूला, टीआरटीआर का फॉर्मूला, टीपीटीआर का फॉर्मूला, इनकी बात तो नहीं कर रहा, क्योंकि ये तो एक बार नाम से आप समझ सकते हो कि फॉर्मूला क्या होगा। बट मैं बात कर रहा हूं इनके कैलकुलेशन के लिए ये तमाम फॉर्मूले जो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये सारे के सारे फॉर्मूले याद करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। तो आज के इस वीडियो में एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं कि आपको सिर्फ सुनना होगा कि क्या निकालना है और फॉर्मूला आपका हाथ अपने आप लिखेगा, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आपको एक काम करना है, आपको आने वाले पांच मिनट तक मेरी बात बहुत ध्यान से सुननी है और साथ ही साथ समझनी भी है। आप आने वाले पांच मिनट बाद खुद में एक बहुत बड़ा बदलाव देखेंगे, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, आप सभी ने पिज्जा तो खाया ही होगा, राइट? यहां पर आपको एक बात बहुत ध्यान से समझनी होगी कि ये है आउटपुट और ये है रिसोर्सेज। मतलब अगर आप दो तरीके के पिज्जा बना रहे हैं, आप एक बना रहे हैं वेजी पिज्जा, ठीक है, और आप एक बना रहे हैं पनीर पिज्जा। आप ये दो पिज्जाज बना रहे हैं। जो वेजी पिज्जा है वो बनाने की लागत, कॉस्ट आपको लगी सत्तर रुपए। अगर मैं वो वेजी पिज्जा को देखूं तो कोई बोले कितने का बना, बोले यार सत्तर रुपए लग गए बनाने में। साथ ही साथ पनीर पिज्जा अगर आप देखो तो पनीर पिज्जा आपको, आपने जो बनाया उसकी कीमत है अस्सी रुपए, राइट। ये दो पिज्जा आपने तैयार किए। अब आपको एक बात समझनी होगी कि ये वाली जो साइड होती है ना, ये जो साइड में आपको आउटपुट वाली साइड दिख रही है, ये आउटपुट वाली साइड हकीकत होती है, और ये वाली जो साइड आपको दिख रही है ये साइड होती है रिसोर्सेज। मतलब यहां पर इस हकीकत को पूरा करने में क्या-क्या रिसोर्सेज लगे। तो आप देख सकते हैं पिज्जा ब्रेड लगा है साठ रुपए का, मसाला और वेजिटेबल्स वगैरह लगे हैं चालीस रुपए के। और इस कंडीशन पर आके आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि वेजी पिज्जा और पनीर पिज्जा बनाने के लिए पिज्जा बेस चलो ठीक है, वेजिटेबल्स भी ठीक है, मसाला भी ठीक है, पनीर पिज्जा बनाने के लिए पनीर भी लगा होगा, ऑब्वियस सी बात है लगा भी है, लिस्ट में लिखा भी है, पर ये पनीर कितने का होगा? अगर आपसे मैं ये सवाल पूछूं तो आप इसका जवाब क्या दोगे? तो ऑब्वियस सी बात है आप क्या करोगे, आप बोलोगे यार पिज्जा जो है टोटल पिज्जा बना डेढ़ डेढ़ सौ रुपए का, डेढ़ सौ रुपए का जो पिज्जा बना है वो डेढ़ सौ रुपए के पिज्जा में ब्रेड और मसाला और वेजिटेबल मिला के सौ रुपए का खर्चा आया। तो ऑब्वियस सी बात है ना, पनीर जो होगा, पनीर लगा होगा पचास रुपए का। मानते हो मेरी बात? आप खुद ये किए होगे कैलकुलेशन। अब आपको एक बात बहुत ध्यान से समझनी होगी, अगर मुझे पनीर की कीमत निकालनी थी तो ये पनीर की कीमत मैंने कैसे निकाली? जस्ट इमेजिन, आपने कैसे निकाली पनीर की कीमत? आपने टोटल पिज्जा को ऐड किया, बोले यार पिज्जा जो है सारे पिज्जा अगर दोनों पिज्जा को मैं मिला दूं तो ये दोनों पिज्जा डेढ़ सौ रुपए का बना है। अब इस डेढ़ सौ रुपए के पिज्जा में साठ रुपए का तो पिज्जा बेस, पिज्जा ब्रेड है जिसको पिज्जा बेस भी बोलते हैं, मसाला और वेजिटेबल है चालीस रुपए का, इसके अलावा और कुछ तो है ही नहीं, और कुछ है तो पनीर है, मतलब बाकी का जो भी पैसा है वो पनीर का खर्चा होगा। तो आपने क्या किया, इस डेढ़ सौ रुपए में से पिज्जा ब्रेड का खर्चा और मसाला और वेजिटेबल का खर्चा माइनस कर दिया। मतलब आपने डेढ़ सौ रुपए में से जब सौ रुपए माइनस किए तो आपने क्या किया, पनीर की कीमत ला ली। अब आपसे मैं बोलूं कि पनीर का फॉर्मूला बताओ तो आप कैसे निकालोगे पनीर का फॉर्मूला? You से कि veggies pizza plus paneer pizza minus pizza bread minus masala and veggies, this is the formula of paneer, right? ये देखो, ये अगर मैं बोलूं कि पनीर का फॉर्मूला क्या है तो आप क्या बोलोगे? टोटल पिज्जा अर्थात वेजी और पनीर माइनस पिज्जा ब्रेड और माइनस मसाला एंड वेजीज। ये आप खुद ही करोगे, करोगे ना, क्योंकि आपको एक बात पता है, आपको वो बात पता है कि दोनों साइड का टोटल इक्वल ही होगा, क्योंकि ये जो बना है वो इसी से तो बना है। समझ में आ रही है बात? ऐसे ही होता है accounting ratio की बैलेंस शीट में। आपको एक बात ध्यान से समझनी होगी कि नहीं होगी कि किसी भी कंपनी की जो बैलेंस शीट होती है, किसी भी कंपनी के पास जो एसेट्स और लायबिलिटीज होती हैं, उनका भी रिलेशन सेम टू सेम होता है। जो एसेट साइड होती है ना, ये एसेट साइड हकीकत की तरह होती है, रियलिटी की तरह होती है कि भाई ये वो चीजें हैं जो कि हमारे बिजनेस में एग्जिस्ट करती हैं। और एक बात बहुत ध्यान से समझना, ये वाली जो साइड होती है ना, this side is the source of existence. मतलब यहां पर जो जो चीजें एग्जिस्ट करती हैं वो, वो चीजें कहां से आई हैं, उनका सोर्स क्या है, वो आपको बताती है इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड। जो इक्विटी एंड लायबिलिटी आपको अलग ही दिख रहा होगा, इक्विटी मतलब होता है मालिक का पैसा, लायबिलिटी मतलब होता है बाहर वाले का पैसा। तो धंधे में जो भी होगा या तो मालिक का होगा या तो बाहर वाले का होगा। तो हकीकत जो है वो ये है, ये वाली साइड, और वो हकीकत काय से बनी है, या तो ऑब्वियस सी बात है मालिक के पैसे मतलब इक्विटी से बनी होगी, या तो बाहर वाले के पैसे लायबिलिटी से बनी होगी। ये बात आपको समझनी होगी। और एक बात और समझ लेना कि जिस तरीके से यहां पर दोनों साइड का टोटल सेम है, क्यों है सेम? क्योंकि ये जो बना है वो इसी से तो बना है, ठीक है। तो ये दोनों साइड का जो टोटल होता है वो हमेशा सेम होता है। अब आपको एक बात समझनी होगी कि ये जो एसेट साइड है, एसेट साइड जो होती है ना वो दो चीजों से बनती है, नॉन करंट एसेट और करंट एसेट। और जो इक्विटी एंड लायबिलिटी आपको दिख ही रहा होगा, इक्विटी एंड लायबिलिटी मतलब मालिक का पैसा और बाहर वालों का पैसा। भैया मालिक के पैसे को बोला जाता है क्या? इक्विटी या शेयर होल्डर फंड, मालिकों का पैसा, शेयर होल्डर्स का पैसा। और लायबिलिटी मतलब क्या होता है? बाहर वालों का पैसा। बाहर वाले भी दो तरीके के होते हैं, एक लंबे बाहर वाले और एक शॉर्ट टर्म बाहर वाले। मतलब नॉन करंट लायबिलिटी मतलब वो लायबिलिटी जिनको आपको बारह महीने के बाद पे करना है, और करंट लायबिलिटी जिनको आपको बारह महीने के अंदर पे करना है। तो ऑब्वियस सी बात है जो आपको कर्जा होगा वो भी दो तरीके का होगा ना, शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म। तो वो है ये। अब आपको एक बात ध्यान से समझनी होगी कि जिस तरीके से मेरे शरीर में, अगर आपको शरीर दिख रहा है तो इसको बोला जाता है सर, इसको बोला जाता है ट्रंक, ठीक है, मतलब पेट वाला हिस्सा, और इसको बोला जाता है पैर, ठीक।
ये तीन चीजों से मिलकर शरीर बनता है। इसी तरीके से आपको एक बात समझनी होगी, जो इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड होती है ना, वो भी तीन चीजों से मिलकर बनती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये जो साइड होती है, इक्विटी मतलब क्या, मालिक का पैसा, लायबिलिटी मतलब बाहर वालों का पैसा, और वो बाहर वालों का जो पैसा होता है वो भी दो तरीकों का होता है, या तो शॉर्ट टर्म या तो लॉन्ग टर्म। अब शुरू करते हैं एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज। अच्छा, मैं एक बात बताओ, अब अगर मैं आपसे पूछूं कि what is the formula of share holder fund, तो आप क्या बोलोगे? मतलब अगर मैं बोलूं तुम्हें ये निकालना है तो कैसे निकालोगे? एक बात बहुत ध्यान से सुनना, तुम्हें सर का वजन निकालना है। जस्ट फॉर एग्जांपल मैं सिद्धांत में तुम्हारे सामने खड़ा हूं, तुम्हारे पास एक तलवार है, ठीक है, और कोई तुमसे पूछ रहा है कि बताओ सिद्धांत नेमा के सर का वजन कितना है, और बोला कि सर को तोलना नहीं है, तुम सिद्धांत नेमा के सर के सर को काट के तोल नहीं सकते, फिर भी तुमको सिद्धांत नेमा के सर का वजन बताना है, तो तुम क्या करोगे? सबसे पहली चीज जो तुम करोगे पता है क्या करोगे? मुझे जिंदा जिंदा मुझे तराजू के ऊपर खड़ा करोगे। फॉर एग्जाम्पल मेरी जिंदा वजन, मेरी पूरी बॉडी का वजन है पचपन हजार, पचपन किलो, ठीक है, पचपन किलो मेरी बॉडी का वजन है। अब तुम क्या करोगे, मेरा सर काटोगे। सर काट के तौल नहीं सकते ना, पर सर काट के धड़ को तो तौला जा सकता है। तो तुम क्या करोगे, इस पूरे हिस्से का वजन कर लोगे। जब तुम इस पूरे हिस्से का वजन करोगे, पता चला वजन किया तो पता चला कि सर के अलावा पूरी बॉडी का वजन है पचास किलो, तो तुम क्या करोगे, बोलोगे कि बॉडी थी पचपन किलो की, मतलब टोटल था पचपन किलो, जिसमें से ये दोनों क्या है पचास किलो है, तो ये कितने का होगा, पांच किलो का। तो यहां पर फॉर्मूला क्या बना, total asset minus non current liability minus current liability. अब यहां टोटल एसेट बीच में कैसे आई, मैंने अभी जस्ट बताया था कि ये वाली साइड और वो वाली साइड का टोटल सेम होता है और दोनों को टोटल एसेट के नाम से नामांकित किया जाता है। समझ पा रहे हो आप बात को? तो यहां पर आपको एक बात समझनी होगी कि यहां का जो टोटल होगा वो होगा टोटल एसेट। अब इस पूरे टोटल में से मैं ये हिस्सा गायब कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे ये हिस्सा मिल जाएगा। तो इसलिए मुझे शेयर होल्डर फंड अगर निकालना है तो टोटल में से मैं ये दोनों को गायब कर दूंगा तो मुझे ये पता चल जाएगा। फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है। टोटल एसेट माइनस क्या क्या गायब कर दूं, ये गायब कर दूं, ये गायब कर दूं, क्योंकि ये जो हिस्सा होता है ये तीन चीजों से मिलकर बनता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं एसेट साइड की। अभी जो इक्विटी एंड लायबिलिटी है वहां पर तीन चीजें होती हैं, मतलब share holder fund, non current liability और करंट लायबिलिटी, ठीक। उसके अलावा अगर हम बात करें इस साइड की, एसेट साइड की, तो एसेट दो चीजों से मिलकर बनती है भैया, या तो आपकी एसेट लंबी वाली होगी, लॉन्ग टर्म बेसिस वाली, या तो आपकी एसेट शॉर्ट टर्म वाली होगी। शॉर्ट टर्म वाली को बोलते हैं करंट एसेट, लॉन्ग टर्म वाली को बोलते हैं नॉन करंट एसेट। तो ऐसे ही जो एसेट होती है ना, जैसे फॉर एग्जांपल अब मैं तुमसे बोलूं कैलकुलेट करंट एसेट, कैसे निकालोगे करंट एसेट? अरे भाया तुम्हें पूछ रहा है कि धड़ का वजन कितना है, पहले तो मेरे को जिंदा खड़ा करो तराजू पे, तुमने मेरे को जिंदा तराजू पे खड़ा किया, फॉर एग्जाम्पल मेरा वजन था साठ किलो, ठीक, तुम्हें मेरे धड़ का वजन पता करना, काट दो सर मेरा। सर काटने के बाद अगर तुम इस हिस्से को तौल लेते हो, ये हिस्सा है दस किलो का, तो मेरे धड़ का वजन कितना होगा? पचास किलो होगा। सीधी सी बात है। तुम प्रैक्टिकली कर सकते हो ना, अगर तुम्हें कोई बोले कि बताओ सिद्धांत नेमा के धड़ का वजन कितना है, तो तुम क्या करोगे? पहले तो पूरी बॉडी तोलोगे, तो उसको बोलोगे टोटल एसेट माइनस, घटाओगे क्या उसमें से? सर घटा दोगे बचेगा धड़। तो यहाँ पर अगर तुम्हें ये निकालना है तो टोटल में से तुम्हें ये फेड करना पड़ेगा, गायब करना पड़ेगा, तो नीचे वाला हिस्सा अपने आप आएगा गुरु। तो यहाँ पर फॉर्मूला कैसे बना? Current asset is equal to total asset minus non current asset, धड़ बराबर शरीर माइनस सर, दैट्स इट। ठीक, तो इस तरीके से आप तमाम फॉर्मूले बना सकते हो। पर उससे पहले एक बात और जान लेना कि कुछ चीजें आपको बतानी है। शेयर होल्डर फंड को इक्विटी भी कहा जाता है, तो कभी अगर बोले कि इक्विटी निकालो तो कंफ्यूज मत होना गुरु, आपको करना क्या है, बहुत सारे फॉर्मूले बन सकते हो। बताऊं फॉर्मूले, समझना ध्यान से। टोटल एसेट, ये इसको टोटल एसेट बोलते हैं, ये भी टोटल एसेट कहलाता है, ये भी टोटल एसेट, टोटल एसेट कहलाता है, क्योंकि यहाँ का टोटल क्या होता है, सेम होता है। अब अगर मुझे ये हिस्सा निकालना है तो मैं क्या करूंगा, तुम ही बताओ क्या करोगे। तुम क्या करोगे, जो भी यहाँ का टोटल है उसमें से इन दोनों को उड़ा दोगे, जा साले चला गया, क्या आ जाएगा तुम्हारा, शेयर होल्डर फंड आ जाएगा। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, total asset minus non current liability minus current liability, खत्म। अब आपको एक बात समझनी होगी कि नॉन करंट लायबिलिटी का एक और नाम होता है डेप्ट। ध्यान रखना, मैं सिर्फ एक शब्द बोला हूं डेप्ट, टोटल डेप्ट नहीं बोला मैंने, बोला डेप्ट, ठीक है। नॉन करंट लायबिलिटी जो होती है उसको डेप्ट भी कहा जाता है। अब आपसे कोई बोले बता नॉन करंट लायबिलिटी का फॉर्मूला बोल, तो तुम क्या बोलोगे, बोलोगे total asset minus share holder fund minus current liability. कैसे? अगर मैं वही बात करूं सर, ट्रंक और पैर, कोई ये ट्रंक का वजन पूछ रहा है तुमसे, पहले जिंदा तोलो, जिंदा तोलना मतलब टोटल एसेट कितना होगा, मेरे जिंदा वजन साठ किलो फॉर एग्जाम्पल, सामने इसका वजन पूछ रहा है, तुम सर काटो, सर का वजन फॉर एग्जाम्पल तुम्हें पता चला दस किलो सिद्धांत के सर का वजन है, तुमने पैर तोल लिए, पैर का वजन पता चला वो भी दस किलो है, माइनस कर दिया, तो कितना आएगा मेरा वजन ट्रंक का, चालीस किलो। मतलब अगर तुम्हें ये हिस्से का वजन निकालना है तो टोटल एसेट माइनस पैर माइनस सर, आ गया ना ट्रंक। तो यहां पर total asset minus share holder fund minus current liability बराबर नॉन करंट लायबिलिटी, जिसको डेप्ट भी कहा जाता है, ठीक है। अब एक बात आपको समझनी होगी, जैसे सिद्धांत नेमा को मिस्टर नेमा और मेरी लुगाई को मिसेस नेमा कहा जाता है, ठीक है। तो अगर ये दोनों साथ में कहीं पहुंच गए तो लोग क्या बोलेंगे, लोग ये बोलेंगे मिस्टर मिसेस नेमा आ गए। तो अब अगर इसको तो तुम इक्विटी बोलते हो, इसको तुम डेप्ट बोलते हो, और अगर तुमको दोनों को साथ में कुछ बोलना है तो तुम क्या बोलोगे, इन दोनों को, इन दोनों के जोड़े को कहा जाता है कैपिटल एम्प्लॉयड। समझ पा रहे हो बात को? मतलब बाहर वालों का लॉन्ग टर्म पैसा और मालिकों के पैसे दोनों को अगर तुम मिला देते हो तो it will be कैपिटल एम्प्लॉयड। उसके अलावा ये हो गई पहली चीज। दूसरी चीज, अगर इन दोनों के जोड़े की मैं बात करूं, भाई हर जोड़े का नाम होता है ना, इन दोनों के जोड़े की अगर मैं बात करूं तो ये कहलाता है डेप्ट और ये कहलाता है करंट लायबिलिटी, और दोनों को जोड़ दो तो it will be the total डेप्ट। अगर तुम्हें कोई बोले टोटल डेप्ट क्या, तो टोटल डेप्ट में ये भी आ जाता है और ये भी आ जाता है, और डेप्ट अकेला बोले तो सिर्फ ये आता है। ये कुछ बेसिक बातें दिमाग में रखनी है। और अब तुम्हें सब फॉर्मूले समझाता हूं, समझना ध्यान से। शेयर होल्डर फंड, देखो मैं कलर चेंज करूं क्योंकि यहां पे सेम कलर हो रहा है। Okay, share holder fund, share holder fund मतलब क्या, सर पूछ रहा है। अब सर पूछ रहा है तो क्या करोगे, पूरी बॉडी में से ट्रंक और पैर घटा दोगे तो पूरी बॉडी कैसे बनती है, नॉन करंट और करंट एसेट को मिला के। देखो समझना ध्यान से, तुमको उस साइड का टोटल करना पड़ेगा तब जाके टोटल एसेट निकलेगा। तो इससे निकल गया टोटल एसेट, पूरे शरीर का वजन माइनस माइनस तुम्हारे ट्रंक का वजन माइनस तुम्हारे पैर का वजन, आ गया सर का वजन। ठीक है, इस तरीके से तुम तमाम फॉर्मूले समझ सकते हो, बड़ा आसान है। एक आध फॉर्मूला और समझा के बताता हूं, जैसे ये करंट लायबिलिटी बराबर बोल रहा है total asset minus capital employed, total asset minus capital employed. बोलो करंट लायबिलिटी निकाल के बता, मतलब ये निकाल के बताने को बोल रहा है। अब ये निकाल के बताने को बोल रहा है तो कैसे निकालोगे, बोलोगे पूरे पैर का वजन पूछ रहा है, अरे पैर का, पैर का वजन पूछे तो कैसे निकालोगे, पूरा शरीर, शरीर तोड़ा, शरीर का वजन तोड़ा कितना है, शरीर का वजन साठ किलो। अब अगर तुम इन दोनों को उड़ा दो तो तुम्हारे पैर का वजन नहीं आ जाएगा। शरीर में से अगर ऊपर के दोनों हिस्से उड़ा दो तो पैर का वजन आ जाएगा। और इन दोनों हिस्से को क्या बोला जाता है, कैपिटल एम्प्लॉयड बोला जाता है। इसलिए total asset minus capital employed is equal to current liability. मिलते हैं किसी और वीडियो में। एक बात ध्यान रखिए कि accounting ratio चैप्टर में तीन नए रेशियो ऐड हुए हैं और वो तीनों के तीनों नए रेशियोज मैंने इस वीडियो में बताए हैं। अगर आपको समझना हो तो आप वहां पर जा सकते हैं। धन्यवाद बहुत बहुत।